देश में इलेक्ट्रिक वाहनों की बढ़ती मांग को देखते हुए इस क्षेत्र में नए खिलाड़ियों की एंट्री का सिलसिला जारी हो चुका है। अब देश की प्रमुख दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी TVS मोटर जल्द ही अपने नए इलेक्ट्रिक स्कूटर Creon को लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम रजत है और आप देख रहे हैं RIDE WITH BIKE. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको Creon के बारे में बताने वाला हूं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कंपनी ने यह इशारा किया है कि upcoming premium electric scooter Creon concept पर आधारित होगा। इसमें सबसे खास बात यह है कि इलेक्ट्रिक स्कूटर में न्यू एडवांस टेक्नोलॉजी और कनेक्टिविटी फीचर मिलेंगे। TVS ने अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल पोर्टफोलियो को मजबूत करने के लिए 1000 करोड़ रुपए के निवेश की योजना बनाई है। TVS Creon दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी के होसुर प्लांट में बनाया जाएगा, जहां कंपनी के 500 से ज़्यादा इंजीनियर बाजार में लॉन्च किए जाने से पहले इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को फाइनल शेप देने में जुटे हुए हैं। TVS ने साल 2018 के ऑटो एक्सपो में Creon कंसेप्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर को पहली बार पेश किया था। TVS Creon में advance lithium ion battery pack दिया जा रहा है। यह बैटरी 12 किलोवाट का पावर जनरेट करता है। इसका इलेक्ट्रिक मोटर इतना पावर जनरेट करता है कि यह सिर्फ 5.1 सेकंड में 0 टू 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को पकड़ सकता है। यह इलेक्ट्रिक स्कूटर एक बार फुल चार्ज होने पे 80 किलोमीटर तक का डिस्टेंस को कवर कर सकता है। एक्चुअली अगर आप डिस्टेंस देखो तो डिस्टेंस इसमें काफ़ी कम कवर कर रहा है, क्योंकि ये परफॉर्मेंस स्कूटर होने वाला है। काफ़ी स्पोर्टी, आप समझ सकते हैं कि स्पोर्टी आपको इसमें परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, जिसके वजह से इसमें जो डिस्टेंस है वो कम कवर कर पा रही है स्कूटर। हालांकि इसमें आप जो लुक देखें तो लुक वाइज इसमें आपको पूरा स्पोर्टी देखने में लगेगा, न्यू जनरेशन का इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने में लगेगा। और देखते हैं कि अभी TVS हमें कितना रियल में इसको, ये तो कंसेप्ट में दिखाएं, रियल में कितना कुछ इसमें रियलिटी देखने को मिलता है, ये तो लॉन्च होने के बाद ही हमें देखने को मिलेगा, पता चलेगा। इस स्कूटर में फास्ट चार्जिंग सिस्टम मिलेगा, जिससे इसकी बैटरी कम समय में चार्ज हो जाएगी और ज़्यादा रेंज देगी। फास्ट चार्जिंग आउटलेट के जरिए इसकी बैटरी को सिर्फ एक घंटे में 80% तक चार्ज किया जा सकता है। हालांकि ये कंसेप्ट मॉडल के आंकड़े हैं, जब इस स्कूटर को प्रोडक्शन वर्जन में लॉन्च किया जाएगा तब इसमें ज़्यादा ड्राइविंग रेंज देखने को मिल सकता है। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में smartphone charging, TFT screen, fast assistant, regenerative braking जैसे फीचर मिल सकते हैं। इसके अलावा इसमें राइडिंग मोड्स, जियो फेंसिंग और एंटी थेफ्ट सिस्टम जैसे फीचर मिलने की भी संभावना है। TVS Creon electric scooter को कंपनी के मौजूदा इलेक्ट्रिक मॉडल TVS iQube से थोड़ा ऊपर पोजीशन किए जाने की संभावना है। इसमें एडवांस फीचर भी मिलने की संभावना है, जिससे इसकी कीमत iQube से थोड़ी ज़्यादा हो सकती है। वहीं इसके एस्टिमेट प्राइस के बारे में बात करें तो इसका एस्टिमेट जो प्राइस है वो एक लाख बीस हज़ार तक हो सकता है। वहीं इसके लॉन्चिंग की बात करें तो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इसको नेक्स्ट ईयर में लॉन्च किए जाने की संभावना है। और दोस्तों एक अपडेट मैं आप लोगों को और बता दूं, TVS कंपनी ने अभी अनाउंसमेंट किया है कि वो आने वाले दो सालों में छः से ज़्यादा इलेक्ट्रिक स्कूटर, इलेक्ट्रिक बाइक को लॉन्च करने की तैयारी में है। मतलब आप मान के चलिए कि एक साल में आपको तीन नई बाइक देखने को मिलेगी या तीन न्यू स्कूटर देखने को मिलेगी, जो कि आप मान के चलिए अगर एक साल में तो हर चार से पाँच महीने पे TVS कंपनी एक न्यू मॉडल को लॉन्च करेगी इंडियन मार्केट में। तो ये एक अच्छा खासा अपडेट है इंडियन लोगों के लिए। अगर हम TVS के कोई न्यू बाइक को लेने के प्लान कर रहे हैं तो थोड़ा सा हम वेट कर सकते हैं, क्योंकि TVS ने नए नए मॉडल अपने बाज़ार में उतारने वाली है।
छः से ज़्यादा मॉडल को वो बाज़ार में इंडियन मार्केट में उतारेगी। तो दोस्तों ये थे TVS की Upcoming electric scooter Creon के कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐसे ही बाइक रिलेटेड न्यूज़ या अपडेट के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि मैं यूट्यूब से पहले कोई भी अपडेट जो होता है उसको मैं इंस्टाग्राम पर ही अपडेट करता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.